नमस्कार दोस्तों भारती टीम के खिलाड़ी पढ़िया और राउंडर हार्दिख पांडिया अपने पिता को बहुत साथ मिस्स कर रहे हैं आपको पताईं कि 16 तारिक को हार्दिख पांडिया के पिता का निधन हो गया था हर्दिक पांडिया को हर्दिक पांडिया बनाने वाले हिमानशू पांडिया उनका निधन हो गया था और हर्दिक पांडिया उनको बहुत मिस करते हैं कई बार वो ये बता चुके हैं कि पिता के बहुत करीब थे वो और जब से उनके पिता का निधन हुआ है, हार्दिक पांडिया टूट से गए हैं, बार-बार उनके वीडियो शेयर करते रहते हैं, उनके फोटो शेयर करते रहते हैं और बताते रहते हैं वक्त पर कि उनको कितना जादा मिस कर रहे हैं में एक और तस्वीर जो है वो वायल हो रही है हार्दिक पांडिया की और सीने से लगा कर इस तस्वीर को शेयर किया है हार्दिक पांडिया ने अपने पिता की तस्वीर को वो सीने से लगा हुए है इस तस्वीर में और मतलब इसको देखकर तो यार दिल में भावनाओं का ज गले गए इस दुनिया से और हार्दिक पांडिया लेकर उनको बहुत ज़्यादा मिस्स कर रहे हैं। उनको अपने पिता की कितनी याद आ रही है यह हम सोशल मीडिया के जरीयत देख सकते हैं। तो हर दो-तीन दिन में कोई ना कोई पोस्ट अपने पिता को लेकर डालते रहते हैं। तो यह जो नई तस्वीर है उसमें अपने पिता हिमाशो पांडिया की फोटो को वो गले से लगाए हुए हैं। और इसमें दिख रहा है कि वो कितना जादा पिता को प्यार करते हैं। कितना जादा उन्हें मिस कर रहे हैं। अभी वो फिलाल टीम इंडिया के साथ मौजूद हैं। चेरनई में मौजूद हैं। टेस्ट स्क्वाइट का हिस्सा हैं। तो हम उमीद करेंगे कि बहुत जादा अंदर तक ना टूटे हों। हार्दिक पांडिया थोड़ा सा अगर टूटे हो तो संभल जाएं। क्योंकि टूटे तो जरूर होंगे हैं। हमें पता है कि जब उनके पिता का निधन हुआ था उसके बाद से जो जो वो पोस्ट शेयर करें थे हमें पता चल रहा था कि बहुत ज्यादा अंदर तक टूट गए हैं। लेकिन टीम इंडिया के साथ अभी वो मौजूद है। और यह जो तस्वीर शेयर की है। जाहिर सी बात है ट्रसिंग डोम में कहीं भी होंगे वहीं से शेयर की होगी। हम उम्मीद करेंगे कि वो संभल जाएं। हम तो यहीं उम्मीद करते हैं और हमारी संभेधनाई भी हार्धिक पांडिया के साथ हैं।